अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सोफिया मिर्ज़ा। समा के मेहमान में एक और मेहमान शख्सियत से आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं। व्यूअर्स, आज की मेहमान शख्सियत बहुत प्यारी शख्सियत हैं। आपने इन्हें देखा सेवेंटीज़ एटीज़ की दिहाई में टीवी स्क्रीन पे छाई रहीं, राज किया इन्होंने और आप सबके दिल मोहे अपनी खूबसूरत जानदार एक्टिंग से। एक बहुत प्यारी शख्सियत फिल्म में गई, फिल्म में बेहतरीन काम किया। हम सब जो नए आर्टिस्ट हैं उनको हमेशा आइडलाइज़ करते हैं। काफ़ी अरसा स्क्रीन से गायब रही, लेकिन हमने सोचा कि समा के मेहमान में आपकी मुलाकात कराते हैं वो प्यारी शख्सियत जो हमसे थोड़ी देर रूठ गई थी, साइड पे चली गई थी, अब हम उन्हें वापस लेके आएंगे। रूही बानो जी हैं, उनसे मुलाकात करेंगे, गपशप करेंगे, एक दिन भी बिताएंगे और बहुत बहुत मज़े का दिन गुजरेगा। आप सब जानना चाहते हैं रूही जी कहाँ हैं, किस हाल में हैं, और आज समा के मेहमान में रूही जी को will bring her back to life. आइए मेरे साथ।
हमारा खानदान पुश्तों से बेदाग चला आ रहा है, जानती हो?
अच्छा,
अरे अब तुम्हें काहे को यकीन आएगा, भैया की मत मारी गई थी जो उन्होंने।
क्या मम्मी के घर वाले भी कोई फकीर नहीं थे?
हाँ खैर मैं ये तो नहीं कह रही, मगर जोड़ नहीं था। एक जमीन एक आसमान।
छोड़िए फुफ्फी जान, क्या रखा है आसमानों में।
जी व्यूअर्स, रूही बानो जी का मेकअप हो चुका है, बहुत प्यारी लग रही हैं, इनसे हम बातें करते हैं। अच्छा, खाने में और क्या क्या पसंद है आपको?
चिकन, चिकन बहुत अच्छा लगता है।
You like chicken और फिश?
फिश भी,
डाइटिंग करती थी आप जब?
फिश सबसे अच्छी कराची में।
अच्छा रूही जी, आप जब एक्टिंग करती थी तब डाइटिंग करती थी कि कुछ भी खा लिया?
नहीं, मैं पतली बहुत थी ना, तो मुझे तो यही आ, आ, एक किस्म का फोबिया था कि मैं इतनी पतली क्यों हूँ।
हाँ, अच्छा। <laughs> तो आप फिर हर चीज़ खाते थे?
सब खा लेती थी।
वैसे लकी you were.
Yeah, I am still very slim.
तो दिन कैसा गुजरता है? सुब, सुबह कैसे उठती हैं, कितने बजे उठती हैं?
बस ऐसे आराम से उठती हूँ और आराम से टीवी देखा,
अच्छा,
रेडियो सुना, फिर अपना
हम्म,
दोपहर में खाना खा लिया, फिर शाम को फिर टीवी देखा।
तो वैसे ब्रेकफास्ट
टीवी देखने की मुझे बहुत वो है, आदत है।
आदत है, शौक है।
और नहीं, इंफॉर्मेशन जो है ना, आजकल इंफॉर्मेशन ऐसे जैसे खुदा, जब आप अपने खुदा से दूर हो जाते हैं तो आपकी शक्लें बिगड़ जाती हैं, आपकी अक्लें बिगड़ जाती हैं।
हम्म। अच्छा, एक्टिंग वगैरह कैसे आई, किस तरह शुरू की
एक्टिंग कराची से
और कितनी एज की थी आप?
बीस बीस अठारह उन्नीस बीस।
And you were studying?
Yes,
क्या स्टडी कर रहे थे आप?
मैं एफ ए में थी उस वक्त।
अच्छा, मुझे ये बताएं कि एक्टिंग में कैसे आए? मेंटोर कौन था आपका? किसने कहा कि मैं?
मेरी माँ ने
अच्छा, उन्होंने क्या कहा?
कुछ करना चाहिए।
अच्छा, यानी वो काफ़ी आपकी सपोर्टिव थी अम्मी बहुत।
हम्म हम्म उन देख लिया था कि हम बिल्कुल ही आइसोलेट होते जा रहे हैं, इसलिए उन्होंने कहा काम करना पड़ेगा, कोई नया स्टेप लेना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो फिर मैं उनके साथ चली गई। उन्होंने कास्ट कर लिया एक प्ले में।
अच्छा, किन्होंने?
हम्म उसी वक्त डॉक्टर अनवर सज्जाद ने हम्म डॉक्टर अनवर सज्जाद ने ही मुझे सिलेक्ट किया, उन्होंने ही मुझे स्क्रिप्ट दिया और उन्होंने डायरेक्ट किया।
ओह अच्छा। फिर पहला वाला जो था कैरेक्टर क्या किया था आपने?
नागिन बनी थी।
अरे इतनी खूबसूरत नागिन।
<laughs> इतनी खूबसूरत नहीं, मतलब ये कि उस वक्त ये फिल्म तन डोले मेरा मन डोले मेरा जी का हुआ करा नहीं पता नहीं क्या हुआ।
खराब।
<laughs> तो वो आ, वही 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 नागिन, मेरा दिल का गया करार, हाँ जी का गया करार।
तन डोले मेरा मन डोले, ओ ये वाला करार। तो ये गाया भी था?
नहीं नहीं, उन्होंने म्यूजिक लगा दिया तो मेरी अम्मी को कहा कि देखिए कितना अच्छा टैबलेट टैबलेट कह रही टैबलो करती है।
अच्छा।
तो उन्होंने यूं देखा, बिल्कुल मैं जैसी है।
हम्म,
<laughs> और क्या है,
वो भी बहुत खूबसूरत थी।
बहुत खूबसूरत।
बचपन कैसा था आपका?
बचपन जैसा होता है, full of adventure, full of adventure, full of life, full of हैरत कदा।
शैतान थी? आप जब आए तो कंपटीशन बहुत ज्यादा था।
नहीं, कुछ भी नहीं था, मैं ही थी सिर्फ।
अच्छा, क्योंकि आप जैसा तो कोई था नहीं उस वक्त।
हाँ, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। कंपटीशन दूसरे टेलीविजनों के साथ था नो डाउट, लेकिन एक्ट्रेसों का दूसरे एक्ट्रेस के साथ कोई कंपटीशन नहीं था।
जी। हम जाएंगे शॉपिंग के लिए, रूही बानो जी शॉपिंग भी करेंगी, ठीक है?
अच्छा, कर लेते हैं।
चलिए जी।
हसीना मोइन, उनसे कभी मुलाकात हुई? काम करने का एक्सपीरियंस हुआ उनके प्लेज में, हसीना मोइन साहिबा के?
जी जी क्यों नहीं, उन्हीं की तो प्ले से तो मैंने स्टार्ट लिया था, ज़ेर ज़बर पेश।
अच्छा, okay, and how was that experience?
That was wonderful. That was uh, the beginning of uh, modern uh, modern theories, modern writers, modern economy in this country.
Wow. Fatima Suraiya Bajiya
वो ज़रा सी ऑर्थोडॉक्स थी, इस फूल के जैसी थी, पीली फूल।
हैं? उन <laughs> ये वाला फूल
पीली।
है ना, सुनहरी चमकती हुई है ना।
हाँ, अनवर मकसूद।
मुलाकात होती है अनवर मकसूद साहब, बातचीत?
जी जी क्यों नहीं, हाँ जी, मेरी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन मुझे उनकी ये बात बहुत ही अजीब सी लगी कि मैं मोइन अख्तर से भी ज़्यादा अच्छी एक्ट्रेस हूँ। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है।
अरे हम आ चुके हैं यहाँ में और यहाँ पे शॉपिंग करेंगी और देखते हैं यहाँ पे कोई ड्रेस आपको पसंद आता है, है ना। आइए,
Thank you,
ये मारिया बी की तरफ से रूही बानो जी के लिए गिफ्ट है जो उन्होंने ड्रेस पसंद किया है। आपको वही ब्लू वाला ड्रेस है आपको जो आपने पसंद किया था, ठीक है।
thank you.
Best actress award किस प्ले पे मिला था, फर्स्ट वाला अवार्ड?
नहीं, वो तो ज़ियाउल हक साहब ने मुझे प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस दिया था, उससे पहले बेस्ट एक्ट्रेस।
जी, इस वक्त हम अस्मा अब्बास आपा के घर आए हैं। अस्मा अब्बास हमारी टीवी की बहुत नोन आर्टिस्ट हैं और इनकी बहुत अच्छी दोस्त भी हैं।
मैं सदके, मेरे घर आई एक नन्ही परी, इतने दिनों बाद।
हाँ हाँ, क्या
क्या हाल है?
जी व्यूअर्स, अस्मा अब्बास हमारे साथ हैं और हमारी बहुत प्यारी आपा है और आपको पता है जब भी आए ना इतनी प्यारी प्यारी बातें करती है, मुझे चुप होना होगा आपसे बात करते। कब से जानती हैं आप रूही जी को?
रूही से तो मेरा ताल्लुक दस साल हो गए।
अच्छा,
तकरीबन दस साल से मैं इनके साथ इन टच हूँ। फाउंटेन हाउस भी ये रह के आई हैं दो तीन दफ़ा और वहाँ पे इनकी हालत काफ़ी बेहतर हो गई थी। लेकिन बात यह है कि वो बेहतर होने के बाद ये होता है कि आप घर पे जब आते हैं तो जो उनका मेडिसिन वगैरह का जो भी ट्रीटमेंट है वो इनका चलते रहना चाहिए। तो चूँकि इनके पास कोई घर में है नहीं जो कि इनकी उस तरह से केयर करे कि उनको दवा टाइम पे दे, खाना दे, ये इनको एक ज़रूरत है किसी केयर टेकर की, केयर टेकर की जो भी हो, जो भी ये मुनासिब समझे।
नर्स की मेड। क्या मज़ीद एक्टिंग के हवाले से कोई ऑफर्स आती हैं, लोग कहते हैं रूही जी को?
एक्टिंग के हवाले से ये है कि एक्टिंग के लिए इनको लेने का हौसला नहीं पड़ता जी लोगों का। दोस्त हैं मेरे दोस्त मज़हर मुईन और फसी बारी खान, उन्होंने मुझे कहा, उनको पता था कि मेरा इनसे राब्ता है, उन्होंने मुझे कहा कि खुदा के लिए अस्मा हमें रूही के साथ काम करना है, खुदा के लिए। उनके जो प्रोड्यूसर थे उन्होंने बहुत रोका कि ये ना करो, शूटिंग रह जाएगी, फलां हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा।
हम्म, सही
खैर वो इतना ज़बरदस्त प्ले था एक और औरत।
मैं लगा
मैं कहती हूँ कि बोलती हैं तो लगता है ये क्या बोल रही हैं, खुदाया ये किस तरह से बोल रही हैं। और उनमें उन्होंने कॉरिडोर में वॉक ली है, इनकी इनकी वॉक, वो वॉक ही ऐसी है कि जान निकल जाए, कि उसमें रिदम है।
ये परीशे हैं जी, ग्रैंड डॉटर है अस्मा जी की, और ये लगती नहीं है, बिल्कुल आपकी बेटी लग रही है। <laughs> मैं चुनो परीशे है ना। और रूही जी आपने तो इसको बहुत छोटी सी देखा था ना, <laughs> अब देखिए माशाल्लाह बड़ी होगी।
गोद में चढ़ी हुई थी।
आंटी को तो बिठाएं।
चलिए उधर बैठते हैं। जी व्यूअर्स, रूही बानो ने ड्रेस चेंज कर लिया है। रूही जी बड़ी गॉर्जियस लग रही हैं और बड़ा प्यारा सा एक क्वेश्चन आया अस्मा आपा के लिए, वो पूछेंगी रूही जी।
आपने निशो का जो एक स्टेचर है, पॉलिटिकल, सोशल एंड आर्टिस्टिक, तो आप निशो को अच्छा समझती हैं या उससे भी अच्छा मैं मुझे समझती हैं?
निशो बहुत माशाल्लाह और तरह की एक्ट्रेस थी, उनका और कैलिबर था और रूही का और कैलिबर है।
अभी हम जाएंगे जी एम पी टी वी से मुलाकात करेंगे और पी टी वी विजिट कराएंगे, वो यादें ताज़ा करेंगे।
वेरी नाइस, वाह।
क्या ख्याल है?
ये है पीटीवी, Pakistan टेलीविजन।
बहुत टाइम इनके साथ हम लोगों ने गुजारा है, बहुत टाइम और बड़ा अच्छा टाइम गुजारा है।
अच्छा,
हाँ जी, रोल लिखवाए जाते थे इनके लिए, बिल्कुल ये होता था काम। ये नहीं होता कि रोल इनको इनके लिए रोल लिखवाए जाते थे कि ये किस तरह का काम करती हैं, किस तरह में मैच करती हैं।
फेवरेट कौन सा ड्रामा था जो खुद आपको पसंद था बहुत ज़्यादा?
आधे चेहरे, लॉन्ग प्ले।
आधे चेहरे, उसमें क्या स्टोरी?
उससे पहले मुझे था पसंद जजीरा।
अच्छा।
रिहाना सिद्दीकी थी, डॉक्टर अनवर सज्जाद ने कहा रिहाना भी पा लेने <laughs> जजीरे।
हम्म। <laughs>
अच्छा, मुझे नहीं पता था कि इतना बड़ा कॉन्सेप्ट है ये।
अच्छा।
कि जजीरे का मतलब ही जजीरा, जहाँ बैठी हुई ये भी एक जजीरा है।
हम्म। अच्छा, फेवरेट आर्टिस्ट कौन था जब जब आप काम करते थे, आपको अच्छा लगता था कि ये मेरे जो को आर्टिस्ट हैं इनके साथ मुझे काम करना इजी है, कंफर्टेबल है, कौन से थे जिनके साथ आप ज़्यादा पसंद करते?
यही कवि खान है, फिरदौस जमाल हैं, ख़याम सरहदी हैं।
अच्छा, आजकल आप भी तो एक बुक पढ़ रहे हैं ना, मुस्तंसर हुसैन तारिक साहब का,
टाड़ा सफ़र शुमाल के, सफ़र शुमाल के।
है ना?
अच्छा,
सफ़र शुमाल के, और प्यार का शहर भी, प्यार का शहर।
आपको तो पता ही है कि मैं जब सफ़र करती हूँ तो बहुत लंबा सफ़र करके निकल पड़ती हूँ।
अच्छा।
और देश परदेस, देश हुए परदेस, मस्तन तारड़ अशफाक साहब के प्ले में थे, उनकी बड़ी बड़ी बहुत बड़ी बड़ी आंखें थीं, तो उन्होंने कहा इसकी बड़ी बड़ी आंखें इस्तेमाल करते हैं किसी प्ले में।
अच्छा,
तो वो जब मैं वहाँ से गुजरती थी कॉरिडोर से तो बड़ी बड़ी आंखों से मुझे घूरता था। तो उन्होंने कहा चल फिर कास्ट कर लें।
लाइन शाइन मारते थे।
कास्ट नहीं, उन्होंने दी आदत सी बड़ी बड़ी अखां नाल घूरना।
अच्छा, इतनी हसीन लड़की पास से गुजरे।
नहीं, सबको घूरते थे वो।
अच्छा
फिर उनको कास्ट किया फिर हमने, अशफाक साहब ने।
अच्छा, आपकी शादी लव मैरिज थी?
जी जी।
तो आपको कहाँ मिले उन्होंने आपके?
<laughs> मेरी अम्मी को मिले थे।
अच्छा, और फिर आपको लव हो गया देखते ही देखते, पहली नजर में हसीना।
हम्म जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या करते थे वो?
ये तो खैर बहुत बड़ा सीक्रेट है।
And then
And then divorced and then separation and then जो कुछ होता है सेपरेशन के बाद।
आपके हस्बैंड तो बहुत मोहब्बत नहीं करते थे बेग साहब
किससे?
आपसे?
मेरी अम्मी से करते थे, मुझसे नहीं।
अरे इतनी खूबसूरत बीवी हो और उससे मोहब्बत ना करें, ये ना कहें आप, <laughs> है ना?
<laughs>
और वैसे आप अच्छा स्किन का कैसे ख्याल रखती थी, मुझे ये बताएं आप। इतनी ग्लोइंग प्यारी स्किन, प्यारे बाल और हल्का सा मेकअप करके आप जब टीवी पे आती थी इतनी हसीन लगती है माशाल्लाह। क्या राज क्या था?
यही था ना कि अम्मी हर वक्त कहती थी ये दूध पियो, ज़्यादा से ज़्यादा चावल खाओ, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन्स की चीज़ें।
अच्छा, चावल तो हमें मना करते हैं।
नहीं, चावल खाएं, दूध पिएं और रिलैक्स करें, सो जाएं।
अच्छा अच्छा, वैसे ये बताएं कि अपने जो इतने हैंडसम आपके को स्टार्स होते थे, तो कभी किसी पे दिल नहीं आया आपका?
नो, सबका ही तो दिल मेरे पे आ जाता था, <laughs> मेरा क्या आना था किसी पे।
<laughs> ना। ये प्यारी सी लड़की का दिल किसी पे नहीं आया?
<laughs>
आपका तो दिल आया होगा किसी एक पे, एक गोरा चिट्टा नौजवान। <laughs> कोई नहीं? हम्म, नहीं, कभी भी नहीं?
नहीं नहीं
लव मैरिज नहीं हुई आपको?
नहीं
खालिदा रियासत, समीना पीरज़ादा
जी, बहुत। ओफ तौबा, उस लड़की को तो इतना ज़ोम था अपने ऊपर, रियासत को।
दोस्ती थी? हम्म, अच्छा, कैसी एक्ट्रेस थी वो?
एक्ट्रेस सो सो थी, लेकिन बहुत ही प्राउड और बहुत ज़ोम वाली, मतलब दो चार थप्पड़ लगा देती अभी तक एक सिगरेट पी के।
रियली?
<laughs> हाँ, इस तरह की।
रियली? कसम से मेरे गाल लाल हो चुके होते।
गाल नहीं लाल होते, दिमाग लाल हो चुका होता है। <laughs>
<laughs> I love you, beautiful. <laughs> तो कभी वाकया हुआ ऐसा, वो किसी मेकअप आर्टिस्ट को उन्होंने ऐसे लगा दी हो तो पटाख पटाख?
और चपत, हाँ वो तो एम एन एच को कुछ समझती ही नहीं थी।
ओह
मैं तो सर सर करती थी, सर सर क्या लगाई हुई, नहीं कहती नहीं ये रूही है। <laughs>
अच्छा, आपको स्टूडियो और दिखाएं चले?
चले।
आपके दौर में इस तरह के बड़े बड़े सेट लगा करते थे?
हाँ और क्या, बिल्कुल।
हम्म, पूरा घर बना होता था, अमीर का गरीब का,
हाँ, ख़ास तौर पे वो कौन सा प्ले था, सराब,
सराब का। तो ये स्टूडियो ए में हुआ था, सेम स्टूडियो, एग्जैक्टली यही।
यही यही ये एग्जैक्टली यही।
तो फिर आपको कोई डायलॉग याद है अभी
किन का?
सराब का?
हाँ बैठे वहाँ खड़े खड़े क्या।
कहाँ जाना है इस वक्त? अभी बहुत वक्त है, निकल चलो यहाँ से। कहाँ जाऊंगी इस वक्त मैं? वो सो रहा है। कौन सो रहा है? वो जिसने तुम पे जुल्म करना है। जुल्म? हाँ हाँ, मुझे जाना है यहाँ से। तो उठो, उठो यहाँ से, इसी वक्त उठो। मैं मुझसे उठा नहीं जा रहा। आओ आओ, मैं तुम्हें सहारा देता हूँ। उठो मेरे साथ, उठो, उठ के चलो यहाँ से। अच्छा, उठती हूँ। अभी सुबह का वक्त है, अभी निकल चलते हैं। बग्गी है मेरे पास, बग्गी में चल, बग्गी में ले चलोगे? हाँ, और क्या? तुम यहाँ नहीं रह सकोगी नाशी, मुझे इल्म है इस बात का। ठीक है, मुझे ले चलो यहाँ से। मेरा दम घुटता है यहाँ पे, मैं मैं सांस रुकता है यहाँ पे। तो उठो, हिम्मत करो, मेरा सहारा ले लो। अच्छा, निकलते हैं यहाँ से।
वंडरफुल वंडरफुल, तालियां, वंडरफुल, खूबसूरत खूबसूरत, बहुत प्यारा।
अच्छा, thank you, शुक्रिया।
कुछ याद आ रहा है
हम्म, तलत, और कौन?
है ना?
तलत ने कहा था उठो, मेरा सहारा लो, उठो यहाँ से।
आपकी आंखों में आंसू आ रहे हैं,
कोई बात नहीं।
खो जाते हैं सीन में,
हम्म, मैं तो अजीब चक्कर है कि वो कराची से आए ही नहीं तलत हुसैन, पता नहीं वहाँ ऐसी क्या अट्रैक्शन है। तलत को यहाँ होना चाहिए।
है ना? चलिए आपको जी एम के ऑफिस लेके चलते हैं।
चलें, ओके।
हैं? आए। अच्छा, आप जब लाहौर यहाँ पी टी वी होम shift हुई, आपका तो ये घर है ना, तो जब आप यहाँ आई तो कैसा लोग जो थे यहाँ के आर्टिस्ट, उन्होंने welcome किया, खुश हुए कि देखे ना इतनी बड़ी।
हम्म। <laughs> वो आर्टिस्ट, वो, वो जो लॉबी में बैठते थे, तो लॉबी में बैठ के मुझे welcome करती थी।
अच्छा, कौन?
हाँ, जितने लॉबीस्ट हैं,
अच्छा अच्छा, वो लॉबी सिस्टम।
लॉबीस्ट हैं।
हाँ,
Roohi Bano एक आर्टिस्ट का नाम नहीं है, ये पूरा एक स्कूल है कि बहुत कम आर्टिस्ट, मेरा मेरा नहीं ख्याल कि उस लेवल के एक्सप्रेशन पे पहुंच पाते हों जिस पे रूही बानो का कमाल नज़र आता है। और जो कोऑर्डिनेशन साउंड और एक्सप्रेशन में रूही बानो को अल्लाह ने दिया है, वो शायद किसी बहुत कम आर्टिस्टों को अल्लाह पाक ये चीज़ें जो है ना देता है।
अच्छा,
शायद मैं कहूँ कि जी स्मिता पाटिल अगर इंडियन आर्टिस्ट जिस तरह उनके चेहरे पे और उनके आवाज़ में एक कोऑर्डिनेशन थी, वो रूही मैडम के हाथ में।
रूही जी, आपको ऑफ़र करें अगर पीटीवी वाले के अब टाइम दें, दोबारा प्लेज में एक्टिंग करें, जीएम साहब बैठे हुए हैं, टाइम देंगी?
हाँ हाँ, why not.
Sir तो बहुत उनकी ख्वाहिश भी है कि
मैंने तो इनसे वादा भी कर दिया कि अंदर बैठ के स्टूडियो ए में स्क्रिप्ट लिखूंगी, कवि खान के बारे में लिखूंगी, ख़याम सरहदी के बारे में लिखूंगी, टॉक शो, उनको बुला के उनसे बात करूंगी।
अच्छा, टॉक शो. Thank you so very much, thank you, अल्लाह हाफिज़।
जीते रहें जी, जीते रहें।
दिल में तुझे बिठा के कर लूँगी मैं बंद आँखें, पूजा करूँगी तेरी, हो के रहूँगी तेरी।
इतने क्यूट है आप, इतनी क्यूट है।
Thank you, शुक्रिया।
कभी इश्क हुआ?
इश्क बस ऐसे ही हो जाता है इश्क।
<laughs> ऐसा इश्क जो बस आंखों ही आंखों में हो और उसे पता ना हो।
<laughs> आंखों आंखों में नहीं, वो तो वो करते थे हम, वो जो बड़ी बड़ी आंखों वाला शोर किशोर कुमार। किशोर कुमार बहुत अच्छे सिंगर हैं।
आपका फेवरेट गाना कौन सा है जो मोहम्मद रफ़ी ने गाया?
वो तो सभी अच्छे गाने गाए उन्होंने, कौन सा अच्छा गाना नहीं गाया।
अच्छा, तुम जो मिल गए।
हाँ, तुम जो मिल गए हो
वाह,
तो ये लगता है कि जहाँ मिल गया, कि जहाँ मिल गया एक भटके हुए राही को आसमां मिल गया।
वाह, ये कहाँ से सीखा आपने?
ऑल इंडिया रेडियो से।
<laughs> बड़े पक्के सुर हैं आपके भाई।
अच्छा, thank you.
<laughs> माशाल्लाह, ये बड़ा मुश्किल गाना है, है ना?
देख लो, सब मुझे आते हैं।
नहीं सीखा है ना?
नहीं, बस एक बार इंडिया गई थी, फिर फिर दोबारा जाऊंगी, सारे पिक करके ले आऊंगी उनके जितने डायरेक्टर्स के पॉइंट्स हैं।
हाँ इंशाल्लाह, है ना?
पिछली दफा सिंगर्स के लिए आई थी, इस दफा सब डायरेक्टर, जैसे गुलजार है, जैसे बड़े बड़े वो हमारे हैं, बहुत बड़े बड़े डायरेक्टर, हिंदू भी हैं।
हम्म, ओके जी। इस वक्त हम आए हैं नवीद शहजाद साहिबा के घर। हमारी टीवी की बहुत प्यारी आर्टिस्ट हैं और उन्होंने रूही बानो जी के साथ काम भी किया है। तो आइए मिलते हैं। नवीद शहजाद साहिबा के घर में मौजूद हैं और आप सब जानते हैं अब रूही बानो साहिबा आई हैं मुलाकात करने। कितने अरसे बाद मुलाकात कर रहे हैं?
भाई कुछ मेरा ख्याल है बीस पच्चीस बरस तो हो गए होंगे, लेकिन इतनी खुशी हो रही है कि इतने सालों के बाद हम मिल रहे हैं उसी खुलूस और उसी प्यार के साथ।
बिल्कुल, जिस तरह आपने बिस्मिल्लाह और इतने प्यार से मिले हैं हमेशा से।
तो क्यों नहीं, रूही कोई आम खातून तो नहीं है ना, रूही तो एक आइकॉन है हमारे मुल्क की, तो इनको तो इसी तरह ग्रीट करना चाहिए।
बिल्कुल। तो आप जब मिलते थे बीस साल पच्चीस साल पहले, तो मुलाकात किस तरह होती थी?
हम्म
पीटीवी के कॉरिडोर से गुजरे हैं।
हाँ, पीटीवी के हवाले से, क्योंकि देखिए उस उस ज़माने में तो अलावा पीटीवी के और कुछ था नहीं, टोटल मोनोपोली थी।
हम्म,
और रूही तो खैर बहुत पहले अपना सिक्का गाड़ चुकी हुई थी, ऐसे ऐसे ड्रामे किए इन्होंने कि देखने वाला हैरान हो जाता था।
सही।
उस ज़माने में भी जहाँ रूही का नाम आ जाता था वहाँ हमें पता होता था कि एक क्लासिक परफॉर्मेंस आने वाली,
वाह,
यानी कि ऐसा इन्होंने अपना एक मकाम बना लिया हुआ था कि इंसान सोच भी नहीं सकता था कि कभी कोई मीडियोकर या ज़रा बेहतरीन से ज़रा कम चीज़ होगी, बल्कि बेहतरीन से भी बेहतर हुआ करती थी। बानो आपा हुई, अशफाक साहब हुए, इन लोगों के जो आपने एक मोहब्बत सौ अफसाने वाले जो सीरीज़ की हैं वो तो आज तक भी एक कमाल की चीज़।
बानो आपा, ओ क्या बात है। अब इनको मतलब समझाइए, एक मोहब्बत सौ अफसाने का मतलब क्या है?
यहाँ तो मोहब्बतें भी सौ और अफसाने भी सौ, यहाँ तो ये हाल है।
अच्छा, ये मतलब लिया है? ओह my God, ये बहुत ही गलत मतलब लिया है। एक मोहब्बत सौ अफसाने का मतलब ये है कि मोहब्बत हमारी एक ही है, एक्टिंग।
सही,
अफसाने सौ बन लिख सकते हैं, सही शक्लें सौ हैं।
और उसकी उसकी शक्लें जो हैं, उस उसके जो जो ज़ाविये हैं वो
मुख्तलिफ,
हाँ, अशफाक साहब ने
कितने वसी होते हैं।
क्या बात, ज़बरदस्त।
ये
अभी रूही जी स्क्रिप्ट भी लिख रही हैं, है ना, और इंशाल्लाह बहुत जल्द I hope कि जो भी हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं अच्छा स्क्रिप्ट, अच्छी स्टोरी आएगी,
ये बड़े बड़े काम करने वाली हैं। अभी मुझे बता रही थी कि मैं कुछ एक पार्टी वगैरह बना रही हूँ और ये और वो इस किस्म की चीज़। तो रूही का चैप्टर जो है अभी ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि हर हर दौर में एक एक नई चीज़ ईजाद करती हैं अपने बारे में।
है ना, इनोवेटिव है, है ना।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और पॉलिटिकल पार्टी जो होगी वो होगी
socialist fanatic Pakistan party,
socialist fanatic Pakistan party. वाह वाह वाह, सही है।
या Pakistan पहले लगा दें, वरना वो कहेंगे कि हम पे इल्ज़ाम लगा रही है कि फनेटिक है Pakistan.
<laughs> I cute. It was lovely meeting you, और बड़ा आप दोनों के साथ जो बातचीत हुई बहुत अच्छा लगा। रूही जी कैसा लग रहा है आपको?
मुझे इतना महसूस हुआ जैसे मैं अपने घर में हूँ।
हाँ तो है ना, आप ही का तो घर है।
अच्छा, thank you.
<laughs>
व्यूअर्स, इस वक्त हम आए हैं एफ एम व्यूअर्स <laughs> और यहाँ पे एफ एम जाएंगे
व्यूअर्स, ਭਾਵੇਂ ਟੁੱਟੀ ਕੁਰਸੀ ਹੋਵੇ, ਉਹ व्यूअर ने।
यहाँ से। <laughs>
आपके वालिद साहब मशहूर तबला नवाज, तो आप म्यूज़िक की फील्ड में नहीं आई?
म्यूजिक म्यूजिक मेरी फील्ड में आ चुका है। <laughs> हाँ, it's true, क्योंकि इस कदर रिदम है हमारे कल्चर में, हमारे फ़िज़ा में, हमारी फ़िज़ा में इतना रिदम है कि अगर हम इस रिदम को बेडोल करना चाहें, बेताल करना चाहें या आउट ऑफ बैलेंस करना चाहें तो नहीं कर सकते।
जी। जी।
अच्छा जी, अभी हम आए हैं डेप्लेक्स, यहाँ से हल्का बालों का बेहतर करेंगे और उसके बाद हम शॉपिंग पे जाएंगे।
मुसर्रत आपा माशाल्लाह इतना प्यारा हेयर स्टाइल, मेकअप किया है, कैसा लग रहा है आपको? मज़ा आ रहा है ना? Thank you so very much,
आपका शुक्रिया।
है ना?
It's it's a such a pleasure और हमारे लिए बहुत बड़ा ऑनर है कि आप यहाँ तशरीफ़ लाई और हमें ये मौका दिया। वो मेरे ख्वाब भी होते ना, तो उनमें से मेरा ये ख्वाब था और आपको इंशाल्लाह और क्या मतलब आई I feel that जैसे कोई चीज़ कंप्लीट हो जाती है ना कि आप आज आई हैं तो जितने लोगों का कभी मैंने किया है जो थोड़ा बहुत, तो उसमें एक आप ही थी, एक तशनगी थी कि आपका होना चाहिए। So we manage that. Thank you so much for being here.
अच्छा जी, thank you so very much Musarrat आपा। अच्छा लग रहा है ना सारा मेकअप,
बहुत अच्छा लग रहा है। काश के अली ज़िंदा होता तो साथ बैठा होता मेरे, और उसकी दिल को कितनी खुशी होती कि लोग इस तरह चमड़ रहे हैं जैसे मक्खियाँ चमड़ जाती है।
है ना?
<laughs>
<laughs> आपने देखा सारे आपके फैंस किस तरह खड़े हैं, गाड़ियां खड़ी हो गई हैं आपको देखने के लिए।
हम्म। वो तो इतना प्राउड फील करता ना अबाउट मी,
वाह, loving son,
लेकिन बस जिंदगी ने वफा नहीं की।
part of life.
It's not part of life, no.
तो उन्हें बर्गर पसंद है अली को? हुँ?
तुम्हारी हर चीज़ पसंद थी उसको। <laughs>
मैं तो आपको खुश रखना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ आप मुस्कुराती रहे, आप वही प्यारी सी जो खूबसूरत।
हाँ बिल बिल्कुल। वो he must be feeling very proud of you. <laughs> ये क्या मूचा फ्यूज, मोका फज, हाँ ये चाहिए,
वाह, you have a very good choice.
मोका फज। <laughs>
आप शेक अभी पियेंगी या टेक आउट? अभी पी लेंगे।
टेक अवे भी है, टेक अवे कर दीजिए, मोका फज दोनों, ये भी। Thank you. <laughs> Fudge <laughs> फद।
अभी हम घर जा रहे हैं, लाइट नहीं है घर में। Thank you. आप खुश रहें, हंसती मुस्कुराती रहें और इन टच रहें। वादा वादा ना, और इसी तरह खुश रहना, प्यारी सी बन के रहना। व्यूअर्स, आज का दिन हमने रूही बानो के नाम किया, क्वीन ऑफ पी टी वी, जिनका एक दौर था, एक चमकता सितारा, जिनके आज भी लोग फ़ैन हैं। और वो यहाँ पे पूरा दिन खूबसूरत गुजारा हमने। पी टी वी गए, हम स्पा गए, मुसर्रत मिसबा, उन्होंने हेयर स्टाइल बनाया, उन्होंने बहुत इंजॉय किया। आज का दिन रूही बानो ने एक खूबसूरत दिन गुजारा, वो मुस्कुराई, वो ज़िंदगी में वापस आई। लेकिन ज़िंदगी में वापस आने के बाद जब मैं उनको यहाँ घर में छोड़ने आई तो वहाँ अंधेरा था। एक चमकता दमकता सितारा इस अंधेरे में गुम हो गया और ना हम गुम होने देंगे। ये आज का जो एक एक्सपीरियंस था वो हम सब के लिए एक बहुत बड़ा आई ओपनिंग एक्सपीरियंस है कि हमें अपने बड़े से बड़े स्टार को कभी नहीं भूलना चाहिए और उनको फरामोश नहीं करना चाहिए। इसलिए मैं और हमारी पूरी टीम और sama ये खुद से वादा करते हैं कि हम रूही बानो जी को कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे, इस अंधेरे को रोशनी में लेके आएंगे, उनको बाहर लेके जाएंगे, उन्हें घुमाएंगे फिराएंगे और फिर पी टी वी के उसी फ्लोर में लेके जाएंगे जहां उनकी सत्तर और अस्सी की दहाई को याद किया और कितना वो खुश थी और वो मगन थी, वो अपने आप में कितना इंजॉय कर रही थी। उस लाइफ में हमने वापस लेके आना है। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, इस पर अमल भी होगा। मेरी हुकूमत से रिक्वेस्ट है कि हमारे ये बड़े लेजेंडरी स्टार हैं, इनकी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी की जाएँ और एक ऐसी नर्स का इंतज़ाम किया जाए जो इनके लिए कुछ कर सके, जो इनके लिए आएँ, उनकी खिदमत करें और इन अंधेरों को ख़त्म करें। समा के मेहमान में हमने एक छोटी सी काविश की। रूही बानो जी को मैं तो मिलती रहूँगी, हम सब समा की टीम मिलते रहेंगे। मेरी ख्वाहिश है कि हमारी जो हुकूमत है वो भी देखे और इनके लिए कुछ करे। सोफिया मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।